इस वीडियो के अंदर हम bitcoin के नेक्स्ट मूव और जो Alts कॉइन है अपन ने होल्ड किए हैं या फिर आप बाय करने जा रहे हैं तो उसके बारे में जो भी न्यू अपडेट है वो आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। सबसे पहले यहाँ पे मैं बता दूँ कि जो मार्केट कैप है वो बार बार लगातार गिर रहा है। यहाँ पर आज की डेट के अंदर 1.5 परसेंट यहाँ पे मार्केट कैप गिरा है। टू ट्रिलियन से नीचे काफ़ी ज़्यादा गिर रहा है। अगर टू ट्रिलियन से नीचे आया तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकता है। तो इससे पहले हम bitcoin के बारे में बात करें तो bitcoin के अंदर अपने को आने वाले टाइम के अंदर काफ़ी अच्छा वाला dump देखने को मिल सकता है। जो भी बाय करना चाहता है तो आप जो बिड है, अपनी बाय की बिड है, वो यहाँ पर अराउंड फिफ्टी सिक्स थाउजेंड छप्पन हज़ार, पचपन हज़ार या फिर अगर आप वीकली कैंडल पे देखें तो उसके हिसाब से भी आप यहाँ पर अपनी जो बाय बिड है वो लगा सकते हैं। अगर मैं चाहूँ और मैं मेरी हिसाब से अगर आपको बताऊँ, कोई भी फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहा हूँ मैं आपको, मेरे हिसाब से जो भी लगता है आप अपनी जो बाय बिड है वो प्रॉपरली अगर आपको bitcoin बाय करना ही है और लॉन्ग टर्म के लिए, जो कि जब हाल्विंग आएगी तीन साल साढ़े तीन साल बाद में, तो आप चालीस हज़ार के नीचे ही रखिए। चालीस हज़ार डॉलर के आसपास में अगर आप bitcoin बाय करते हैं और अगर चालीस हज़ार से नीचे आता है तो भी आपको बैकअप फंड रखना है। अगर चालीस हज़ार से नीचे आता तो ये बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग यहाँ पे सपोर्ट है पच्चीस हज़ार डॉलर का, तो यहाँ पर आप अच्छी खासी बाइंग कर सकते हैं। इवन यहाँ पे तीस से लेके पच्चीस हज़ार डॉलर के बीच में में भी आ सकता है, तो यहाँ पे आप अच्छी खासी बाइंग कर सकते हैं। अभी के लिए कोई भी बाइंग नहीं करनी, आपको नीचे ऑर्डर लगा के रखना है, जैसे कि पचपन हज़ार हो गया, पचास हज़ार हो गया, छोटे छोटे अमाउंट के अंदर। जैसे आपके पास सौ डॉलर है तो पचपन हज़ार पे सिर्फ बीस डॉलर का लगा दिया, पचास हज़ार पे बीस का लगा दिया, और लास्ट आप ये मान के चलो कि आपने तीस हज़ार डॉलर के आसपास में आप जो भी आपका बचा हुआ पैसा है वो यहाँ पे आप लगा सकते हैं, मतलब बीस तीस चालीस पचास डॉलर के आसपास में। तो ये bitcoin की अपडेट है। bitcoin आने वाले टाइम के अंदर गिर सकता है, ये मैं आपको क्लियर बता देता हूँ। यहाँ पे काफ़ी टॉप बना चुका है और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल कर रहा है काफ़ी टाइम से, और हमें एक बड़ा करेक्शन देखने को मिल सकता है। मे बी ये थोड़ा सा ऊपर जाए, बट अभी अपने को बाइंग बिल्कुल भी नहीं करनी है। मे बी ये यहाँ पर जाके अस्सी हज़ार डॉलर जाके यहाँ से बहुत बड़ा करेक्शन यहाँ पे ले सकता है। और इवन अगर अस्सी हज़ार डॉलर गया एंड करेक्शन लिया तो आपको आराम से बीस हज़ार डॉलर के आसपास, बीस पच्चीस हज़ार डॉलर के आसपास bitcoin मिल जाएगा। तो अभी कोई भी बाइंग नहीं करनी है आप लोगों को। कॉइन्स की बात करें तो देखिए कॉइन्स लगातार गिर रहे हैं। ये bitcoin डोमिनेंस है वो लगातार यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट हो रहा है। तो आप लोगों को इस चीज़ से भी अवेयर रहना चाहिए। और जो टॉप कॉइन्स है, जैसे फैंटम है, फैंटम की क्या हालत हो रही है, सात दिन के अंदर तेईस परसेंट और चौबीस घंटे के अंदर सत्रह परसेंट यहाँ पे गिर गया है। और यहाँ पे कोर कॉइन, जुपिटर, जेड के सिंक, यहाँ पर ये बाइनेंस पे लिस्ट हुआ, उसके बाद में भी हालत देखो सिर्फ चार परसेंट पंप हुआ है। फाइल कॉइन की हालत देखो, ये चौबीस घंटे में चौदह परसेंट गिर चुका है। और कॉइन्स जो टॉप कॉइन्स है, यूनिसेफ, यूनिसेफ कॉइन आप खुद सबको पता है, टॉप कॉइन्स यहाँ पे गिर रहे हैं। तो आप लोगों को अभी के लिए वेट करना चाहिए, कोई भी कॉइन के अंदर कोई भी एंट्री नहीं लेनी है आप लोगों को, अभी के लिए आप वेट करो। आप जैसे सपोज कीजिए कि आपको टॉप कॉइन्स के अंदर बाय करना है, तो जैसे फैंटम है बहुत अच्छा कॉइन है, फाइल कॉइन है बहुत अच्छा कॉइन है, तो फाइल कॉइन के अंदर आप नीचे के अंदर एंट्री बना लो। आप बाइंग जो प्राइस है वो दो डॉलर पे लगा के रख दो। आपके पास में अगर सौ डॉलर पड़े तो दो डॉलर पे बाइंग प्राइस लगा के रख दो, तीन डॉलर पे लगा के रख दो। इसके बाद में जो अच्छे कॉइन है, ये तो शार्क नेट है, ये भी ठीक ठाक कॉइन है। इसके अलावा जो नियर प्रोटोकॉल है ये भी अच्छा कॉइन है, इसके अंदर भी आप अच्छी बाइंग रेंज, आपको बाइंग नीचे से नीचे करनी है, क्योंकि अगर bitcoin गिरा, अगर bitcoin के अंदर बड़ा वाला करेक्शन आया तो ये कॉइन सारे आपको 50% नीचे मिल जाएंगे इजीली। गाला कॉइन हो गया, ये गाला कॉइन के अंदर आप इजीली एंट्री मार सकते हैं, 0.01 के अंदर आप ये बाइंग प्राइस लगा सकते हैं। अभी कुछ भी कॉइन बाई नहीं करना है bitcoin को एक बार, या तो अगर जितने टाइम तक bitcoin स्टेबल रहेगा उतना ही बड़ा bitcoin के अंदर मोमेंट आने वाला है। आप लोग इस चीज़ को नोट करके रखिए। अगर bitcoin जो करंट प्राइस है सिक्सटी फाइव थाउजेंड, अगर यहाँ पे ये रुक गया सिक्सटी से सिक्सटी फाइव थाउजेंड के आसपास में, और ये रुके हुए दो महीने तीन महीने अगर ये रुक गया तो वहाँ से बहुत बड़ा वाला मोमेंट होने वाला। जैसे कि सिक्सटी फाइव थाउजेंड पे रुक गया और दो महीने बाद तक अगर रुका हुआ है तो अपने को बहुत बड़ा, या तो एक बार जंप लेगा अराउंड अस्सी नब्बे हज़ार डॉलर जाएगा, और उसके बाद में बिग ईवर जो आज तक करेक्शन नहीं हुआ वो वाला करेक्शन आपको देखने को चालीस हज़ार डॉलर, तीस हज़ार, इवन बीस हज़ार डॉलर तक भी आ सकता है। तो आप लोग ट्राई करो, जो भी बाइंग करनी है आपको bitcoin में या जो भी कॉइन्स के अंदर, तो आप उसको बिड लगा के रखिए, नीचे में बाइंग लगा के रखिए, आपको अच्छे प्राइस के अंदर सारे कॉइन मिल सकते हैं। फैट कॉइन काफ़ी अच्छा कॉइन है, बट 24 घंटे में 10% गिर चुका है। और bitcoin तो सिर्फ और सिर्फ क्या गिरा है, bitcoin के अंदर अगर आप मानो तो सिर्फ और सिर्फ 1-2% गिरा है। मैं आपको बता देता हूँ, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है।
bitcoin जो गिरा है वो सिर्फ जीरो पॉइंट सेवन परसेंट गिरा है, जीरो पॉइंट सेवन परसेंट गिरा, जिसमें कॉइन्स की हालत देखो आप कि कॉइन्स की क्या हालत हो रखी है। जो टॉप कॉइन है वो दो दो चार चार परसेंट, ये जो पाँच परसेंट तक गिर गया सोलाना। तो आप लोग, और ये देखो सीबा दस परसेंट तक गिर गया, कार्डानो, एडा कॉइन, ये देखो tron coin, dogecoin, dogecoin यहाँ पे ये दस परसेंट तक गिर गया। तो आप लोग अगर ये bitcoin अगर तीस या चालीस परसेंट गिर गया तो कॉइन्स की क्या हालत होगी। तो आप लोग अभी वेट करो और आपको जो भी कॉइन बाय करना हो थोड़ा सा नीचे डीप के अंदर बाइंग, मतलब जो करंट प्राइस है उससे अराउंड मिनिमम फिफ्टी सिक्सटी परसेंट डाउन में आप बाइंग ऑर्डर लगा दीजिए। एक वीक आएगी और आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट देके जाएगा। एक वीक के अंदर आपका बाइंग हो जाएगा और आप जाके तुरंत ही अगर सेल करोगे बीस तीस परसेंट का आपको इजीली प्रॉफिट हो जाएगा। तो आप लोग इसे काफ़ी ज़्यादा इसको ध्यान रखिए और ट्राई करो कि जल्दी से जल्दी जो आपकी बाइंग बिड है वो लगा दो। अभी कोई भी बाइंग नहीं करनी है, ना bitcoin ना भी कोई अदर कॉइन्स। आप बाइंग बिड लगाओ और वेट करो डीप आने का। अभी के लिए मार्केट को रुकने दो, कहाँ रुकता है उसका वेट करो। Thank you so much.